तो जैसा कि आपको पता है राउंड टू का जो रिजल्ट है डबल ए ट्रिपल सी की काउंसलिंग के वेबसाइट के ऊपर आ गया है और आपको ये भी पता लग गया होगा आपको यहाँ पर कॉलेज अलॉट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम ये जानेंगे ऐसे कौन-कौन से मेजर फैक्टर्स थे जिन्होंने यहाँ पर राउंड टू की काउंसलिंग को अफेक्ट किया, काउंसलिंग के अंदर जो कट ऑफ रही है वो हाई रही है या लो रही है, इस चीज को भी हम यहाँ पर देखेंगे। और साथ ही साथ में मैं यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज कट ऑफ बताऊंगा आयुर्वेदा, होम्योपैथी और यूनानी की। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है जो भी बच्चे यहाँ पर डबल ए ट्रिपल सी की counselling. Hey guys, this side doctor Mohsin Meena, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट है और यहाँ पर आप देख सकते हो ये फाइनल रिजल्ट फाइनली आ गया है राउंड टू का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो राउंड टू का जो रिजल्ट है उसमें यहाँ पर राउंड वन लिखा हुआ है और यहाँ पर राउंड टू लिखा हुआ है। अब जो भी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपग्रेडेशन डाला था या जिन्होंने यहाँ पर अपनी काउंसलिंग करवाई थी राउंड टू के लिए, उन्हें जो रिजल्ट है वो इस साइड चेक करना है। यहाँ पर आप देख भी सकते हो कैटेगरी वगैरह कौन सी चॉइस नंबर थी, फ्रेश अलॉटमेंट हुआ है या कोई भी फ्रेश चॉइस फिलिंग नहीं करी थी, सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो ये रिजल्ट आप यहाँ पर देख सकते हो। इसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर भी डाल दूंगा, तो वहां से आप जाकर देख लेना। तो आप यहाँ पर ये देख सकते हो ये जो रिजल्ट है वो लगभग 484 पेजेस का आया है। तो ये रिजल्ट आपको ध्यान से यहाँ पर देख लेना है। अब बात आती है मेजर फैक्टर्स कौन-कौन से रहे थे काउंसलिंग के अंदर। अब देखो, अगर देखोगे अगर आप क्रिस्टल क्लियर तरीके से तो जो कट ऑफ है ना वो थोड़ी सी क्या हुई है, हाई गई है राउंड टू के अंदर। जब मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो बनाया था तब भी मैंने आपसे यही चीज कही थी, कट ऑफ के अंदर ज्यादा डिफरेंस आएगा नहीं राउंड टू के अंदर। अगर डिफरेंस आएगा भी तो यहाँ पर पाँच नंबर दस नंबर का डिफरेंस आ सकता है, इससे ज़्यादा का डिफरेंस आने के मुझे यहाँ पर राउंड टू में चांसेस नहीं लग रहे हैं। और चांसेस क्यों नहीं लग रहे हैं वो भी मैंने आपको बताया था उस टाइम पर। तो देखो जो मेजर फैक्टर्स थे वो क्या-क्या थे। यहाँ पर आपको जैसा कि पता है इस साल नीट में बहुत ही बड़ी धांधली हुई थी, बच्चे उससे क्या हो गए हैं, बहुत ज़्यादा डर गए हैं। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिन्होंने क्या किया, वीसीआई के अंदर भी पार्टिसिपेट किया और डबल ए ट्रिपल सी के अंदर भी पार्टिसिपेट किया। यहाँ पर मैं सबसे मेन बात करने वाला हूँ यूपी के बच्चों के बारे में। तो यूपी की ayush counselling 25 तारीख से चालू हुई थी और अभी के टाइम पर रजिस्ट्रेशन अभी के टाइम पर चल रहे हैं राउंड वन के। तो बहुत सारे यूपी के ऐसे बच्चे थे जिन्होंने यहाँ पर दोनों के अंदर पार्टिसिपेट किया। अब दोनों के अंदर पार्टिसिपेट करने की वजह से क्या हुआ, बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिन्हें राउंड वन और राउंड टू में सीट अलॉट नहीं हुई। अब जैसे कि अगर आप वीसीआई का स्ट्रे वैकेंसी राउंड का अगर आप सीट मैट्रिक्स देखोगे तो वहां पर आपको एक चीज देखने को मिलेगी, सीट मैट्रिक्स के अंदर लगभग ढाई सौ सीटें खाली है और पिछले साल स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर मात्र यहाँ पर 70 टू 75 सीट्स थी। तो काफी बड़ा डिफरेंस है वीसीआई के अंदर। मैंने आपसे कहा भी था बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिन्होंने लेना नहीं था वेटनरी, लेकिन फिर भी क्या करा, वेटनरी ले लिया और रिपोर्टिंग नहीं करी कॉलेज में। अब जो भी बच्चे स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे उन्हें क्या करना होगा, सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करना होगा। अब अगर हम यहाँ पर डबल ए ट्रिपल सी की बात करें तो मैंने आपको बताया था पांच ऐसे स्टेट होते हैं जो सबसे ज़्यादा इफेक्ट करते हैं। सबसे पहले यूपी, दूसरे पे राजस्थान, तीसरे पे बिहार, चौथे पे हरियाणा, पांचवें पे झारखंड। अब जो सबसे बड़ा स्टेट है यूपी, उसकी काउंसलिंग ही चालू नहीं हुई थी, काउंसलिंग बहुत ज़्यादा डिले हो गई, इस वजह से ये कट ऑफ क्या हो गई यहाँ पर थोड़ी बहुत हाई चली गई। लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूँ जो राउंड थ्री की कट ऑफ रहेगी वो क्या होगी, डाउन होगी। हंड्रेड एंड वन परसेंट आप मेरे से लिखवा कर ले लो, कट ऑफ जो होगी वो डाउन रहेगी। क्यों रहेगी डाउन? अब जैसा कि आपको पता है साढ़े तीन सौ के आसपास सीटें जो हैं वो बीएमएस में है यूपी में, और लगभग लगभग यहाँ पर साढ़े सात सौ के आसपास सीटें जो हैं वो बीएचएमएस में है। अब जो बच्चे बीएचएमएस और बीएमएस की काउंसलिंग करवा रहे थे वो मेरे से यही पूछ रहे थे कि जो कट ऑफ होगी वो कितनी डाउन जाएगी और कब तक डाउन होगी। तो इन दोनों की जो कट ऑफ होगी वो यूपी के राउंड वन के बाद में क्या हो जाएगी, डाउन हो जाएगी। और बीयूएमएस के भी कॉलेजेस को यहाँ पर क्या मिल गई है, मान्यता मिल गई है डबल ए ट्रिपल सी के अंदर, राउंड टू के अंदर ऐड भी हो गए थे कॉलेजेस। तो ये कुछ मेजर फैक्टर्स थे, इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा। उसके बाद में हम यहाँ पर कट ऑफ भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बीएमएस गवर्नमेंट की कट ऑफ देखते हैं। इसके अंदर मैंने सेंट्रल यूनिवर्सिटी, नेशनल इंस्टीट्यूशन और फिर गवर्नमेंट कॉलेजेस, गवर्नमेंट कॉलेजेस के साथ साथ गवर्नमेंट एडेड, ये सारे कॉलेजेस मैंने इंक्लूडेड किए हैं। यहाँ पर मैंने किसी भी प्रकार की माइनॉरिटी जो सीट्स होती है जैसे कि मुस्लिम माइनॉरिटी, जैन माइनॉरिटी, उनको मैंने यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया है। तो जो जनरल कैटेगरी है उसकी जो रैंक रही है वो 91,515 रही है। कॉलेज जो अलॉट हुआ है सबसे लास्ट में वो हुआ है JSVV आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको गडग कर्नाटका के अंदर देखने को मिलता है, गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है ये। उसके बाद में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का अगर आप देखोगे तो 95,785 पर लास्ट अलॉटमेंट हुआ है और कॉलेज का नाम है आयुर्वेद महाविद्यालय, जो कि आपको ओल्ड हुबली के अंदर देखने को मिलता है। ये भी एक गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है कर्नाटका का। उसके बाद में ओबीसी कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो 95,059 रैंक पर यहाँ पर JSVV Ayurvedic college Gadag Karnataka allot हुआ है। फिर उसके बाद में अगर आप एससी कैटेगरी का देखोगे तो two lakh forty six thousand seven hundred seventy two rank पर यहाँ पर लास्ट अलॉटमेंट हुआ है और कॉलेज का नाम है अनंतनाथ लक्ष्मी गवर्नमेंट आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको वारंगल तेलंगाना के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद में जो एसटी कैटेगरी है उसके अंदर तीन लाख छब्बीस हज़ार एक सौ सोलह लास्ट रैंक रही है। कॉलेज का नाम है वसंत दादा पाटिल गवर्नमेंट आयुर्वेदिक कॉलेज, जो कि आपको सांगली महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिलता है। तो ये भी एक गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है जो कि आपको महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर ये क्या देख ली, बीएमएस की कट ऑफ देख ली कैटेगरी वाइज। अब जो ये बीएमएस की कट ऑफ है इसमें आपने देखा होगा ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं रहा है।
यहाँ पर पहले नब्बे हज़ार था, अब नाइन्टी वन थाउजेंड हो गया। एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ थी वो थोड़ी बढ़ और गई, लेकिन स्टूडेंट्स को घबराने की जरूरत नहीं है। जो आने वाले तीन राउंड्स हैं वो जो वो बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल राउंड्स होने वाले हैं, क्योंकि अब क्या चालू हो जाएगा, अब यहाँ पर इनएलिजिबल जो कैंडिडेट्स होते हैं वो यहाँ पर अब काउंसलिंग से बाहर निकलना चालू हो जाएंगे। अगर कोई बच्चा अब रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं करेगा तो सीधा वो काउंसलिंग से बाहर हो जाएगा। काउंसलिंग से बाहर होने का मतलब है डबल ए ट्रिपल सी से भी और स्टेट काउंसलिंग से भी। तो ये चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद में आप B H M S government का कट ऑफ देख सकते हो। जनरल कैटेगरी का एक लाख अस्सी हज़ार सात सौ एक है। श्री वैद्य राजा होम्योपैथिक कॉलेज आपको त्रिवेंद्रपुरम केरला का मिला है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर दो लाख सात हज़ार दो सौ छत्तीस government homeopathic college Salvi Vadodara allot हुआ है। उसके बाद में अगर आप ओबीसी कैटेगरी का देखोगे तो one lakh ninety four thousand nine hundred fifty five rank पर लास्ट अलॉटमेंट हुआ है। वापस से वही कॉलेज है government homeopathic college Salvi Vadodara. उसके बाद में अगर आप एससी कैटेगरी का देखोगे तो three lakh thirty one thousand four hundred forty, college का नाम है वी एच दवे होम्योपैथिक कॉलेज, जो कि आपको आनंद गुजरात के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद में अगर एसटी कैटेगरी का देखोगे तो चार लाख पैंतीस हज़ार नौ सौ तिहत्तर रैंक है और कॉलेज का नाम है स्टेट होम्योपैथिक कॉलेज, जो कि आपको आजमगढ़ उत्तर प्रदेश के अंदर देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर होम्योपैथिक की कट ऑफ देख ली। अब हम यहाँ पर बात करेंगे यूनानी की कट ऑफ के बारे में। तो यूनानी की जो कट ऑफ है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हुई है। डिक्रीज होने का सबसे बड़ा रीज़न यही है, कॉलेजेस जो हैं वो यहाँ पर राउंड टू के अंदर ऐड हुए हैं बहुत सारे। जनरल कैटेगरी की एक लाख दो हज़ार सात सौ छप्पन, कॉलेज का नाम है गवर्नमेंट नाजामिया यूनानी कॉलेज, जो कि आपको हैदराबाद तेलंगाना के अंदर देखने को मिलता है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर एक लाख पचास हज़ार चार रैंक, कॉलेज का नाम है गवर्नमेंट यूनानी कॉलेज, जो कि आपको चेन्नई तमिलनाडु के अंदर देखने को मिलता है। ओबीसी कैटेगरी के अंदर one lakh forty two thousand twelve rank, college का नाम है हकीम सैयद ज्वेल यूनानी कॉलेज, जो कि आपको भोपाल के अंदर देखने को मिलता है। एससी कैटेगरी के अंदर तीन लाख छप्पन हज़ार सिक्स हंड्रेड सेवेंटी वन, कॉलेज का नाम है गवर्नमेंट यूनानी कॉलेज, जो कि आपको श्रीनगर जम्मू कश्मीर के अंदर देखने को मिलता है। उसके बाद में जो एसटी कैटेगरी है उसके लिए four lakh eighty seven thousand two hundred twenty one, college का नाम है स्टेट यूनानी कॉलेज, जो कि आपको प्रयागराज उत्तर प्रदेश के अंदर देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर आयुर्वेदा, होम्योपैथी और यूनानी की कट ऑफ देख ली। अब हम यहाँ पर बात करते हैं रिपोर्टिंग के क्या क्या रूल्स रहने वाले हैं। तो रिपोर्टिंग के रूल्स के लिए भी यहाँ पर एक और नोटिस आ गया है, आप यहाँ पर देख भी सकते हो। ये जो नोटिस है ये अभी अभी 26 तारीख को ही आया है और यहाँ पर आप देख सकते हो जो आपका रिपोर्टिंग पीरियड है वो 27 तारीख से लेकर 3 तारीख तक रहने वाला है। अब जो भी बच्चे ऐसे थे जिन्हें यहाँ पर अपग्रेडेशन मिला है तो उन्हें क्या करना है, राउंड वन में से जा, राउंड वन में जो भी कॉलेज अलॉट हुआ था वहाँ से डॉक्यूमेंट्स लेकर राउंड टू वाले कॉलेज में जाना है। और जो ऐसे बच्चे थे जिन्हें यहाँ पर कॉलेज अलॉट पहली बार हुआ है उन्हें यहाँ पर कॉलेज में अलॉट होने के बाद में जो भी राउंड टू में आपको अलॉट हुआ है, अगर आप अपग्रेडेशन करवाना चाहते हो तो अपग्रेडेशन करवा सकते हो। और जो अपग्रेडेशन होता है वो राउंड थ्री तक ही रहता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख भी सकते हो ऐसे कोई भी बच्चे हैं जो यहाँ पर कॉलेज ज्वाइन नहीं करेंगे उनका जो ये काउंसलिंग फीस होगा वो इन्हें वापस से पे करना होगा। ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। और जो बच्चे ऐसे हैं जो रिपोर्टिंग नहीं करेंगे या लेने नहीं जाएंगे कॉलेज या रिपोर्टिंग करने के बाद भी छोड़ देंगे, तो उनका भी यहाँ पर क्या करना होगा, उन्हें वापस से यहाँ पर फीस पे करनी होगी। तो ये सारी चीज़ों का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो जो भी बच्चे ऐसे हैं जो अपग्रेडेशन नहीं करवाए हैं तो उन्हें क्या होगा, उनका जो पुराना कॉलेज था वही उनका क्या रहेगा, रिटेन रहेगा। तो इन सारी चीज़ों का यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। बाकी ये नोटिस आप पढ़ लेना बहुत ही ध्यान से, जो मेन मेन चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी है। और जो प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर है वो आज शाम तक या रात तक या कल सुबह तक पक्का 101% यहाँ पर आ जाएगा। तो इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आप अभी के टाइम पर देखोगे तो अभी के टाइम पर आ गया है। मैंने देखो आपसे कहा भी था शाम को अलॉटमेंट लेटर आ जाता है और अलॉटमेंट लेटर अभी के टाइम पर आ गया है, तो बच्चे अलॉटमेंट लेटर यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो के अंदर इतना ही था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों सारे डाउट्स आपके जो भी थे वो आपके क्लियर हो गए होंगे। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।